तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में international tennis hall of fame में शामिल होने वाले पहले एशियाई पुरुष खिलाड़ी कौन बन गए? तो आंसर होगा लिएंडर पेस और विजय अमृतराज। तो अभी इंटरनेशनल हॉल ऑफ फेम में भारत के दो दिग्गज टेनिस खिलाड़ियों को शामिल किया गया है, जिनके नाम है लिएंडर पेस और विजय अमृतराज। और इस प्रकार ये सम्मान पाने वाले ये पहले एशियाई पुरुष खिलाड़ी बन गए हैं। अच्छा, मैं पुरुष खिलाड़ी बोल रहा हूं, इसका मतलब महिला खिलाड़ी ऑलरेडी पहले इसमें शामिल हो चुकी है एशिया से। तो आपके मन में प्रश्न आ रहा होगा ना कि इंटरनेशनल हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाली एशिया की पहली महिला खिलाड़ी कौन है? तो वो चाइना की खिलाड़ी है, उनका नाम है ली ना। वैसे मैं आपको बता दूं, ये जो विजय अमृतराज है 1993 में ही टेनिस से इन्होंने संन्यास ले लिया था और लिएंडर पेस ने तो अभी सन 2020 में लिया था। और वैसे अब तक इस लिस्ट में 27 देशों के दो सौ चौंसठ, टू सिक्सटी फोर लोगों को शामिल किया गया है और अब भारत इसमें शामिल होने शामिल होने वाला 28वां देश बन गया है। फिर अगला प्रश्न है, अभी हाल ही में 2023 का सर्वश्रेष्ठ ट्रैक एथलीट का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा नूह लायंस और फेथ किपयेगॉन ने। तो अभी वर्ल्ड एथलेटिक्स ने मोनाको में आयोजित एक समारोह में अमेरिका के नूह लायंस को सर्वश्रेष्ठ पुरुष ट्रैक एथलीट घोषित किया है। ये 100 मीटर और 200 मीटर दौड़ते हैं, जबकि केन्या की फेथ किपयेगॉन को सर्वश्रेष्ठ महिला ट्रैक एथलीट घोषित किया गया है। ये 1500 मीटर और 5000 मीटर की धाविका है। तो नूह लायंस ये तो पुरुष हैं, यानी कि पुरुषों में सर्वश्रेष्ठ ट्रैक एथलीट इनको चुना गया, और महिलाओं में ये फेथ किपयेगॉन। इनके देश भी याद रखें कहाँ कहाँ से हैं ये। नूह लायंस ये अमेरिका से हैं और फेथ किपयेगॉन ये केन्या की है। अच्छा, एक प्रश्न और यहाँ से बन सकता है कि इस कि इस एथलीट ऑफ द ईयर 2023 के लिए किस भारतीय एथलीट को टॉप 11 में नॉमिनेट किया गया था, नामित किया गया था? तो आंसर होगा नीरज चोपड़ा को। बाकी देखो, मैं ये भी बता दूं आपको कि ये जो अमेरिका के एथलीट है नूह लायंस, इन्होंने 2023 में वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में टोटल 3 गोल्ड जीते थे। और ये जो केन्या की एथलीट है फेथ किपयेगॉन, इन्होंने 2023 में वर्ल्ड रिकॉर्ड के साथ 2 गोल्ड जीते थे। बाकी वर्ल्ड एथलेटिक्स की बात करें, स्थापना होती है 1912 में, हेडक्वार्टर मोनाको में है और इसके प्रेसिडेंट हैं सेबेस्टियन कोए। फिर बताओ, अभी हाल ही में बीसीसीआई द्वारा सेवानिवृत्त की गई नंबर 7 की जर्सी का संबंध किससे है? महेंद्र सिंह धोनी। ये तो आप सभी जानते होंगे अगर क्रिकेट प्रेमी अगर आप हैं तो। तो अभी बीसीसीआई ने पूर्व भारतीय कप्तान एम एस धोनी के सम्मान में 7 नंबर की जर्सी को रिटायर कर दिया। अब जर्सी के रिटायर होने का क्या संबंध है कि मतलब अब कोई भी खिलाड़ी आएगा उसको 7 नंबर की जर्सी नहीं दी जाएगी, पीछे जो जर्सी के पीछे नंबर दिए जाते हैं वो 7 नंबर उसे नहीं दिया जाएगा। और आप कह सकते हो कि भारतीय क्रिकेट में रिटायर होने वाली ये दूसरी जर्सी नंबर है, क्योंकि इससे पहले बीसीसीआई ने सचिन तेंदुलकर की 10 नंबर की जर्सी को रिटायर किया था। रिटायर किया था मतलब समझ में आ गया ना, कोई भी नया खिलाड़ी आ जाएगा उसको 10 नंबर की जर्सी नहीं दी जाएगी।
तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा डैनियल बरेनबोइम और अली अबू अव्वाद को। तो ये अर्जेंटीना के मशहूर पियानो वादक हैं डैनियल बरेनबोइम और फिलिस्तीनी शांति कार्यकर्ता हैं अली अबू अव्वाद, जिनको अभी 2023 के लिए इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। और क्यों मिला इनको ये सम्मान? तो उन्हें वर्तमान में जारी इजराइल हमास संघर्ष के अहिंसक समाधान की दिशा में उनके प्रयासों के लिए ये सम्मान दिया गया। अब एक छोटा सा प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूं, इसी से संबंधित है, पहले प्रश्न सुनो कि अभी कुछ समय पहले ही हमने पढ़ा था इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2022 के लिए किसे दिया गया। अब देखते हैं किस किस को पता है, कौन कौन current affairs ध्यान से पढ़ते हैं। मैं इसका उत्तर भी बताऊंगा अभी आपको आगे, पहले इस प्रश्न के बारे में हम जान लेते हैं। तो ये जो पुरस्कार है जिसकी हम बात कर रहे हैं, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार, इसका नाम आपको पता है भारत की पूर्व प्रधानमंत्री या यूं कहूं कि पहली महिला प्रधानमंत्री के नाम पर रखा गया। इस पुरस्कार की स्थापना 1986 में इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट ने की थी। इसमें पुरस्कार राशि के रूप में 25 लाख रुपए दिए जाते हैं। पहली बार ये पुरस्कार आप जानना चाहोगे किसे मिला और कब मिला? 1986 में। किसे? पार्लियामेंटेरियंस फॉर ग्लोबल एक्शन को। तो ये सम्मान उन व्यक्तियों या उन संगठनों को दिया जाता है जिन्होंने वैश्विक स्तर पर शांति, निरस्त्रीकरण और विकास को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण योगदान दिया हो। और इसी से संबंधित एक प्रश्न आपको याद आएगा, अभी हमने पढ़ा था गांधी पीस प्राइज 2021, ये किसे मिला था? गीता प्रेस गोरखपुर को। और अभी किसी एक एग्जाम में पूछा भी गया था ये प्रश्न, मैंने आपको बताया भी था। और मैंने अभी आपसे पूछा ना कि Indira Gandhi peace prize for 2022 ये किसे मिला? तो इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और trained nurses association of India को ये मिला। इंदिरा गांधी जी की जयंती होती है 19 नवंबर को और उसे हम राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाते हैं। ये एकता दिवस वो यूनिटी डे वाला नहीं है, वो तो एकता दिवस यूनिटी डे वाला होता है 31 अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जयंती को। इसको अंग्रेजी में बोलेंगे नेशनल इंटीग्रिटी डे, ये ध्यान में रखना। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ इंदिरा गांधी जी ने ब्लू स्टार नाम से एक ऑपरेशन चलाया था, किसके लिए? तो पंजाब के स्वर्ण मंदिर में जो आतंकवादी घुस गए थे उनको निकालने के लिए चलाया गया था ये ऑपरेशन ब्लू स्टार। और मुझे ये बताओ कि इंदिरा गांधी को गूंगी गुड़िया किसने कहा था? ये प्रश्न बन सकता है आपका एग्जाम में। तो समाजवादी नेता थे राम मनोहर लोहिया ने, तो ध्यान रखना ये प्रश्न। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर बताओ अभी हाल ही में किसे यू डब्ल्यू डब्ल्यू मतलब United World Wrestling rising star of the year किसे चुना गया? तो आंसर होगा अंतिम पंघाल को। तो भारतीय पहलवान है अंतिम पंघाल और इनको खेल की वैश्विक शासी निकाय है यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग, उसके द्वारा महिलाओं के बीच वर्ष का उभरता सितारा नामित किया गया, यानी कि rising star of the year चुना गया। अंतिम पंघाल ये हरियाणा की है।
19 वर्षीय पहलवान है, रेसलर हैं ये। और ये किस भाग वर्ग में या कैटेगरी में कुश्ती करती है? 53 किलोग्राम कैटेगरी में। आपको बता दूं अंडर 20 विश्व चैंपियन यही है। और अभी कजाकिस्तान की कैपिटल अस्ताना में 2023 में ही जो एशियाई चैंपियनशिप हुई थी उसमें इन्होंने सिल्वर जीता था। और दो बार जूनियर वर्ल्ड चैंपियन बनने वाली ये पहली भारतीय महिला भी है। अच्छा, इसी तरह एक प्रश्न अभी हमने पढ़ा था, 2023 का सर्वश्रेष्ठ ट्रैक एथलीट का खिताब किसने जीता? तो पुरुषों में तो जीता है नूह लायल्स ने, ये धावक है, अमेरिकी धावक है। और महिलाओं में ये खिताब जीता था फैथ किपयेगॉन ने, ये केन्या से है। और अगर पूछे सर्वश्रेष्ठ युवा एथलीट का खिताब किसने जीता, तो शीतल देवी ने जीता है। ये पैरा तीरंदाज हैं, पैरा आर्चरी प्लेयर हैं, इनके नाम भी याद रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। चलो फिर बताओ, अभी किसे 2023 रीच गेम चेंजर इनोवेटर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा अतुल शाह को। तो अभी प्लास्टिक सर्जन डॉक्टर हैं अतुल शाह, इनको कुष्ठ रोग देखभाल में उनके अभूतपूर्व योगदान के लिए अभी 2023 रीच गेम चेंज इनोवेटर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो तीन दशक पहले उन्होंने कुष्ठ रोगियों में विकृति को दूर करने के लिए एक सरल सर्जरी तकनीक वन इन फोर लेसो तैयार की थी। और अभी कोप अट्ठाईस जो कि दुबई में हुआ था, यूनाइटेड अरब अमीरात के दुबई में, वहां पे इनको ये सम्मान मिला है। रीच का मतलब भी होता है recognising excellence around champions for health. अच्छा, आप लोग मेरे एक प्रश्न का उत्तर देना, वर्ल्ड लेप्रोसी डे, कुष्ठ रोग दिवस, ये कब मनाते हैं हम? बाकी देखो, आपके लिए मैंने ऑप्शन बड़े मजेदार रख दिए जिससे आप कंफ्यूज हो जाओ अगर एग्जाम में इस तरह के ऑप्शन आ जाए तो। सारे के सारे ऐसे लग रहे हैं ये भाई बंधु है। जैसे कि समीर शाह अभी बीबीसी के अध्यक्ष बने थे, अनीश शाह फिक्की के अगले अध्यक्ष बने थे, और जय शाह तो आप जानते ही हो बीसीसीआई के सचिव है। फिर बताइए, अभी हाल ही में किस देश के एनजीओ जिसका नाम है AWSDC, इसको अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक समानता पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया? तो आंसर होगा अफगानिस्तान। देखो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक समानता पुरस्कार 2023 की, और इसे दिया किसने, किसके द्वारा दिया गया? तो फिनलैंड ने इसको दिया है। इस अवार्ड को 2017 में शुरू किया गया था। और किसे दिया गया? तो अफगानिस्तान का एक एनजीओ है जिसका नाम है अफगान महिला कौशल विकास केंद्र, उसको ये दिया गया। किसने दिया? फिनलैंड ने इसको दिया, ये याद रखना। फिनलैंड जिसे झीलों का देश भी कहते हैं, इसकी कैपिटल होती है हेलसिंकी। अच्छा, एनजीओ से आपको याद आएगा वर्ल्ड एनजीओ डे होता है एक, वो हम 27 फरवरी को मनाते हैं। एनजीओ मतलब नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन। आपको याद होगा ये प्रश्न हमने 2023 में पढ़ा था कि तपोवन ये एक एनजीओ है, आपको बताना किस राज्य का एनजीओ है जिसे अभी चिल्ड्रंस चैंपियन अवार्ड मिला था, तो आंसर होगा असम। और इंदिरा गांधी पीस पीस प्राइज 2021 जो है वो एक एनजीओ को मिला था, प्रथम नाम का एनजीओ था वो। और अफगानिस्तान से याद आएगा, अफगानिस्तान की कैपिटल तो काबुल होती है, लेकिन अफगानिस्तान की एक महिला ने अभी वर्ल्ड पीस प्राइज जीता था स्वीडन में, उनका नाम क्या है? नरगिस मोमंड है। और पीस प्राइज से एक प्रश्न अब आपको बताना है, 2023 का नोबेल पीस प्राइज किसे मिला था? फिर बताओ, हाल ही में किसे रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री द्वारा शिक्षा के लिए न्यूहोम पुरस्कार प्राप्त करने के लिए चुना गया? तो आंसर होगा सविता लाडेज। तो Homi Bhabha centre for science education की प्रोफेसर हैं सविता लाडेज, इनको रॉयल सोसाइटी के द्वारा शिक्षा के लिए न्यूहोम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। उन्हें रसायन विज्ञान शिक्षा को आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए ये सम्मान दिया गया। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में भारत की पहली सिक्स लेन स्टील स्लैग आधारित सड़क का निर्माण कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा सूरत में। अब अगर डेली आप current affairs पढ़ते हैं यहाँ पे Crack EXAM में तो आपको याद आएगा ये प्रश्न हम पहले भी पढ़ चुके हैं जब ये सड़क बनाई जा रही थी। हमने पढ़ा था ना कि भारत की पहली स्टील सड़क ये कहाँ पे बनाई जा रही है? सूरत में। और अभी ये बनकर के तैयार हो गई है। तो फिर मैं आपको बता रहा हूँ कि गुजरात के सूरत में भारत की पहली सिक्स लेन स्टील स्लैग आधारित ये सड़क का निर्माण किया गया है। और ये जो सड़क है नेशनल हाईवे सिक्स को हजीरा पोर्ट से जोड़ेगी। अच्छा, पहली चीज अगर हम देखें कि ये स्टील स्लैग क्या होता है, पहले तो यही क्लियर कर लें। तो ये वेस्ट मटेरियल होता है जो स्टील प्रोडक्शन के बाद स्टील फैक्ट्री से निकलता है। और अभी तक जो स्टील स्लैग का उपयोग है ये सीमेंट बनाने में होता था, पर अब इसके इस्तेमाल से सड़क भी बनाई गई है। इसका फ़ायदा क्या होगा सड़क बनाने से? जो सड़क बनाने में लागत आती है वो अब कम आएगी और सड़क भी मजबूत बनेगी। और एक डेटा भी है वो मैं आपको बता दूं कि प्रति टन स्टील उत्पादन में लगभग 180 से लेकर 200 किलोग्राम तक स्टील स्लैग निकलता है। अच्छा, नेशनल हाईवे की बात हुई है तो एक बेसिक सा प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि भारत का सबसे लंबा नेशनल हाईवे कौन सा है? तो नेशनल हाईवे 44 है, जिसे पहले हम नेशनल हाईवे 7 कहते थे। ये श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है। फिर बताइए, विश्व के पहले चौथी पीढ़ी के गैस कूल्ड परमाणु रिएक्टर जिसका नाम है शिदा ओवन संयंत्र का अनावरण ये किसने किया? तो आंसर होगा चाइना ने। तो अभी चीन ने विश्व का पहला फोर्थ जनरेशन का परमाणु रिएक्टर का अनावरण किया है जिसका नाम है Shida oven nuclear energy plant. कहाँ पे? चीन के पूर्वी शेडोंग प्रांत में। अब ये क्या है? तो ये विश्व का पहला चौथी पीढ़ी का गैस कूल्ड परमाणु रिएक्टर है। परमाणु रिएक्टर क्या होता है? तो ये न्यूक्लियर पावर प्लांट का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। इसमें न्यूक्लियर रिएक्शंस होती है, जिससे क्या होता है, भारी मात्रा में हीट एनर्जी निकलती है जिससे हम भाप बनाते हैं। और ये जो भाप है ये टरबाइन घुमाता है जिससे बिजली बनती है। और अभी चाइना ने ऐसा परमाणु रिएक्टर बनाया है जिसमें तापमान बहुत ज़्यादा होगा और इसमें तापमान को कंट्रोल किया जाएगा हीलियम गैस से, तभी तो ये कहलाएगा गैस कूल्ड परमाणु रिएक्टर। और इसका फायदा क्या होगा? इससे कार्बन एमिशन बहुत बहुत कम होगा। आपको याद होगा अभी हमने पढ़ा था कि चीन ने दुनिया की सबसे गहरी यानी कि अंडरग्राउंड एक लेबोरेटरी बनाई है, लगभग ढाई किलोमीटर नीचे है ये अर्थ सरफेस से। चलिए फिर बताइए कि दिसंबर 2023 में लॉन्च की गई भारत की सबसे तेज सौर इलेक्ट्रिक नाव का नाम क्या है? तो आंसर होगा बाराकुडा। तो बाराकुडा जिसे भारत की सबसे तेज सोलर इलेक्ट्रिक नाव के रूप में जाना जाता है और इसका नाम तेज और लंबी मछली है बाराकुडा उसके नाम पर रखा गया है। और इसे कोच्चि स्थित नेवाल्ट सोलर और इलेक्ट्रिक बोट के द्वारा लॉन्च किया गया। इस नाव को 12 यात्रियों और कार्गो को ले जाने के लिए डिजाइन किया गया है और समुद्र में इसकी मैक्सिमम स्पीड कितनी है? 12.5 समुद्री मील। और एक बार चार्ज अगर आप इसे कर दोगे तो सात घंटे तक ये ऑपरेटेड रहेगी। और देखो मैं यहाँ पे आपको ये भी बता दूं कि ये जो कंपनी है ना जिसको इस बोट ने बनाया है, उस कंपनी का नाम क्या है? Navalt solar and electric boat. इस कंपनी ने अभी Berlin startup energy transition award 2023 में मोबिलिटी एंड ट्रांसपोर्ट श्रेणी में विश्व का सर्वश्रेष्ठ स्टार्टअप पुरस्कार जीता था। और नाव से आपको याद आएगा केरल ने भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित पर्यटक नाव को लॉन्च किया था जिसका नाम है सूर्यांशु। और भारत की पहली अंतर्राष्ट्रीय क्रूज चेन्नई से अभी श्रीलंका के लिए रवाना की गई थी, उसका नाम क्या था? एमवी एक्सप्रेस। और दुनिया का सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा को लॉन्च किया गया था वाराणसी और डिब्रूगढ़ के बीच में। इनके बीच की लगभग दूरी थी कितनी? 3200 किलोमीटर। और उस क्रूज का नाम है गंगा विलास। वैसे आप जानते हो देश की पहली एंटी सबमरीन शिप का नाम क्या है? आईएनएस अर्नला। तो यहाँ पे ये पॉइंट्स भी आप ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर बताइए अभी हाल ही में डेकाकॉर्न बनने वाला पहला भारतीय ब्रांड कौन सा है? तो आंसर होगा आईपीएल। अच्छा आपको ये तो पता है ना अगर किसी स्टार्टअप की वैल्यू एक बिलियन डॉलर या उससे ज्यादा हो जाती है तो हम उसे क्या कहते हैं? यूनिकॉर्न कहते हैं, कई बार हमने पढ़ा है। उसी तरह से अगर उस स्टार्टअप की ब्रांड वैल्यू 10 बिलियन डॉलर से ज्यादा हो जाए तो फिर उसे कहेंगे डेकाकॉर्न। तो अभी आईपीएल ये डेकाकॉर्न बन चुका है क्योंकि इसकी ब्रांड वैल्यू 10.7 बिलियन डॉलर हो चुकी है, यानी कि 10 बिलियन डॉलर से ज्यादा हो चुकी है और ऐसा होते ही हम उसे डेकाकॉर्न कहते हैं। अच्छा आईपीएल की सबसे मूल्यवान टीम कौन सी है? तो मुंबई इंडियंस है। आपको पता है 2024 में जो आईपीएल होगा कौन सा संस्करण होगा? सत्रहवां होगा, क्योंकि 2023 में हमने देखा भी सोलहवां संस्करण हुआ था जिसको जीता था चेन्नई सुपर किंग ने गुजरात टाइटंस को हराया था। और अगर पूछे कि ऑरेंज कैप और पर्पल कैप किसने जीती थी, ऑरेंज कैप मिलती है जो सबसे ज्यादा रन बनाते हैं, पर्पल कैप जो सबसे ज्यादा विकेट लेते हैं। तो ऑरेंज कैप ये मिली थी शुभमन गिल को, पर्पल कैप मोहम्मद शमी को। अच्छा पहला आईपीएल कब हुआ था और किसने जीता था?
2008 में हुआ था वो, राजस्थान रॉयल्स ने जीता था। आप पूछोगे सबसे ज्यादा आईपीएल टूर्नामेंट किसने जीते? मुंबई इंडियंस 5 बार जीता है इसने, और इसी के बराबर अब चेन्नई सुपर किंग भी आ गया है। अच्छा, एक प्रश्न का उत्तर आप लोग दो, ये current affairs का प्रश्न है आपका। 2023 का भी पहला भारतीय यूनिकॉर्न ये कौन सी कंपनी बनी थी, ये बताओ, हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, हाल ही में भारत की पहली सोडियम आयन बैटरी को किसने लॉन्च किया या डेवलप किया? तो आंसर होगा केपीआईटी टेक्नोलॉजीज ने। तो अभी केपीआईटी टेक्नोलॉजीज ने भारत की पहली सोडियम आयन बैटरी तकनीक को पेश किया है। कंपनी ने ये कहा कि केपीआईटी भारत की पहली और दुनिया की चौथी कंपनी है जिसके पास सोडियम आयन बैटरी बनाने की टेक्नोलॉजी है। अच्छा, आपने काफ़ी बार सुना भी होगा या आप मोबाइल वगैरह में जो हमारी इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ आती है उसमें जो हम बैटरी यूज़ करते हैं वो यही है, लिथियम आयन बैटरी। इसकी खास बात क्या होती है कि ये हल्की होती है वजन में, क्योंकि इसमें जो लिथियम धातु इसका इस्तेमाल होता है और आप जानते हो सबसे हल्की धातु ये लिथियम ही है। पर ये बहुत महंगी पड़ती है क्योंकि भारत में आपको लिथियम इतना मिलेगा नहीं, तो हमें क्या करना पड़ता है, इसे आयात करना पड़ता है, दूसरे देशों से इंपोर्ट करना पड़ता है। तभी तो आप देखोगे हमारी जो इलेक्ट्रिक गाड़ियां हैं वो बहुत महंगी क्यों हैं, इसी कारण से। पर अब ये जो सोडियम आयन बैटरी है ये लिथियम आयन बैटरी का एक बेहतर विकल्प हो सकती है, क्योंकि इसकी जो लागत है ना वो लिथियम वाली से 25% तक कम है। दूसरा इसका बेनिफिट क्या है, चार्जिंग स्पीड इसकी फास्ट है और इसका लाइफ स्पैन यानी कि जीवन काल भी लंबा है। तो याद रखना, भारत की पहली सोडियम आयन बैटरी को किसने लॉन्च किया, केपीआईटी टेक्नोलॉजीज ने। अच्छा, अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूँ, बिल्कुल ध्यान से सुनना। अगर आपसे पूछा जाए अभी वेनेडियम की खोज कहाँ पे की गई या कहाँ पे मिले, तो गुजरात में मिले। लिथियम मिले थे जम्मू कश्मीर में, लिथियम के भंडार पाए गए थे ना। और टेंटेलम ये कहाँ पे मिला था, सतलुज नदी में पंजाब में पाया गया। और थोरियम ये कहाँ पे मिलता है, केरल की मोनोजाइट मृदा में, मृदा मतलब सॉइल। और एक प्रश्न साइंस का काफी एग्जाम में पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा वो नॉन मेटल है, अधातु है जो कि लिक्विड स्टेट में पाया जाता है तरल अवस्था में, तो आंसर होगा ब्रोमीन। और धातु में पूछेंगे तो, मेटल में पूछेंगे तो आप जानते ही हो मरकरी है, एच जी। और ऐसा कौन सा मेटल है जो बहुत सॉफ्ट अवस्था में होता है, बहुत इतना सॉफ्ट होता है कि आप उसे चाकू से भी काट सकते हो उस मेटल को, तो आंसर होगा सोडियम। और इसकी खास बात क्या है, स्पेशलिटी, कि इसे आप खुले में नहीं रखते हो क्योंकि हाईली रिएक्टिव होता है, एयर में आते ही ये बर्न हो जाता है, जल जाता है, इसलिए हम इसे केरोसिन में रखते हैं। अच्छा, आप तो ये बताओ, current affairs का प्रश्न पूछ रहा हूं अब, कि भारत की पहली लिथियम आयन सेल फैक्ट्री का उद्घाटन कहाँ पे किया गया था? आंध्र प्रदेश में। और आपको याद होगा लिथियम आयन बैटरीज के को फाउंडर थे जिनका भी हाल ही में निधन हो गया, उनका नाम है जॉन बी गुडएनफ। और इन्हें 2019 में केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार मिला था और आप कह सकते हो नोबेल पुरस्कार पाने वाले ये सबसे उम्र दराज व्यक्ति हैं जॉन बी गुडएनफ। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर के आया, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर बताओ, अभी हाल ही में ओला ने भारत का पहला एआई मॉडल किस नाम से लॉन्च किया है? तो आंसर होगा कृत्रिम। तो अभी ओला कैब और इलेक्ट्रिक के फाउंडर हैं भावेश अग्रवाल, उन्होंने भारत का पहला एआई मॉडल लॉन्च किया है जिसका नाम रखा है कृत्रिम। तो ये जो मॉडल है ये ओपन एआई का जो चैटबॉट है चैट जीपीटी और गूगल का जो बार्ड है उसको टक्कर देगा। ये 22 भारतीय भाषाओं को समझ सकता है और हिंदी, तेलुगु, मराठी जैसी 10 भाषाओं में टेक्स्ट तैयार कर सकता है। तो याद रखना इसे भारत के पहले फुल स्टैक एआई के रूप में कैटेगराइज किया गया है। नाम है कृत। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में दो नई परमाणु संचालित पनडुब्बियां जिसका नाम है क्रास्नोयार्स्क और सम्राट अलेक्जेंडर थ्री का अनावरण किसने किया? तो आंसर होगा रशिया ने। तो फिर रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने दो नई परमाणु संचालित पनडुब्बियों का अनावरण किया है और इन्हें प्रशांत महासागर में तैनात किया गया। पनडुब्बी मतलब सबमरीन। अब एक बेसिक अंतर आप जरूर समझ लें, एक परमाणु पनडुब्बी हो गई और एक डीजल पनडुब्बी हो गई, दोनों में अंतर क्या है? देखो, डीजल वाली जो सबमरीन होती है ना, वो ज़्यादा समय के लिए पानी के अंदर नहीं रह सकती, क्योंकि उसमें फ्यूल को बर्न करना होता है और उसके लिए यानी कि ईंधन को दहन करने के लिए ऑक्सीजन चाहिए, तो वो बार-बार पानी से ऊपर आएगी, मतलब बार-बार पानी से ऊपर आना पड़ेगा उसे। और सबमरीन हम किस लिए उपयोग में ले रहे हैं? ताकि हम पानी के अंदर रह सकें। लेकिन डीजल सबमरीन में यही दिक्कत है कि कुछ कुछ समय बाद ही उसे पानी के ऊपर आना पड़ेगा, और इसी का फायदा उठाती है न्यूक्लियर सबमरीन। ये पानी के अंदर कई घंटों तक बड़े आराम से रह सकती है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत की स्वदेशी परमाणु पनडुब्बी का नाम क्या है, तो मैंने आपको बताया है आईएनएस अरिहंत नाम होगा। और इसी तरह से अभी रशिया ने ये दो नई परमाणु पनडुब्बियों को लॉन्च किया है, इनको भी आप ध्यान में रखना। देखो, रशिया की बात करें तो कैपिटल मॉस्को हो गई, करेंसी है रूबल और प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किसने ऑपरेशन स्टॉर्म मेकर्स सेकंड को शुरू किया, तो आंसर होगा इंटरपोल ने। तो अभी इंटरपोल ने स्टॉर्म मेकर्स सेकंड नाम से एक ऑपरेशन शुरू किया है जिसका उद्देश्य क्या है? मानव तस्करी को रोकना, यानी कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए इसको शुरू किया गया। इंटरपोल ने यह भी कहा कि मानव तस्करी के शिकार लोगों को साइबर धोखाधड़ी करने के लिए मजबूर किया जाता है और उसी को रोकने के लिए इंटरपोल ने यह ऑपरेशन शुरू किया है। अच्छा, एक प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूं, ध्यान से सुनो। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मानव तस्करी को रोकने की बात कही गई है? तो आर्टिकल 23 याद रखना है। पहले हम इंटरपोल की बात करते हैं, इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना होती है 7 सितंबर 1923 में, हेडक्वार्टर लियोन फ्रांस में है। आपको याद है अभी 2023 में इसकी 91 नंबर की इक्यानवी जो बैठक हुई वो ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना में हुई। और वियना आप जानते हो किस नदी के किनारे स्थित है? डैन्यूब नदी के किनारे। और इससे पहले 2022 में जो इसकी 90 नंबर की बैठक हुई थी वो भारत में हुई थी, याद रखना। प्रेसिडेंट इसके कौन है? अहमद नसर अल रईसी, ये यूनाइटेड अरब अमीरात से हैं और सेक्रेटरी जनरल हैं जुर्गेन स्टॉक, ये जर्मनी से है। और एक current affairs का अच्छा प्रश्न बनता है कि अभी पहली बार हमने अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस मनाया, 2023 में मनाया हमने पहली बार। कब मनाया? 7 सितंबर को ही मनाया, जब इसकी स्थापना होती है। चलो फिर बताओ, अभी किस देश के द्वारा सेवा मुक्त किए गए जहाज आईएनएस तार मुगली को पुनः नौसेना में शामिल किया गया? तो आंसर होगा मालदीव। तो पहले मैं आपको बता दूं, ये एक फास्ट अटैक क्राफ्ट है जिसे अभी फिर से हमने कमीशन कर लिया। कहाँ से? नेवल डॉकयार्ड विशाखापत्तनम में से। देखो इस जहाज की बड़ी अच्छी कहानी है, मैं आपको बताता हूँ। ये पहले आईएनएस तिलंगचांग एक ट्रिंकट क्लास जहाज के रूप में भारतीय नौसेना के पास था। फिर हमने 2006 में इसे मालदीव को गिफ्ट में दे दिया और मालदीव के पास इसे एमसीजीएस हुरावी के नाम से जाना जाने लगा, मतलब उसने इसका नाम चेंज कर लिया। और अब 2023 में जाकर के मालदीव ने इसे भारत को वापस लौटा दिया। तो हमने इसे वापस एक्सेप्ट कर लिया और पुनः नौसेना में शामिल कर लिया और इस बार हमने इसका नाम रखा आईएनएस तार मुगली। तो ये इसकी कहानी थी, मतलब जहाज एक ही है, दो देशों के पास रहा और इसके तीन नाम हो गए। और अभी जो फाइनल इसका नाम रखा है, ये एक तार मुगली द्वीप अंडमान निकोबार में, उसके नाम पे इसका नाम रखा गया है। अगर आपसे ये पूछे, आपके मन में आए कि इसे बनाया किसने था, Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited ने, और इसके द्वारा निर्मित पहला follow on water jet fast attack craft है। अच्छा, हमने आपको कहानी में बताया कि हमने इसको मालदीव को गिफ्ट में दिया था, तो गिफ्ट से आपको याद आएगा अभी आईएनएस कृपाण भी तो हमने गिफ्ट में दिया था, किसे? वियतनाम को। भारत ने श्रीलंका को एक विमान भी उपहार में दिया था, आपको याद हो तो, डॉर्नियर विमान है वो। और आईएनएस सिंधुवीर पनडुब्बी है, सबमरीन है, हमने इसे उपहार में दिया था, गिफ्ट के रूप में दिया था, किसे? म्यांमार को दिया था। फिर बताइए, अभी हाल ही में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 14 दिसंबर को। तो हर साल 14 दिसंबर को नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे के रूप में मनाया जाता है और इस दिन को मनाने का उद्देश्य है लोगों को ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन के बारे में जागरूक करना। फिर बताओ, अभी हाल ही में विजय दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 16 दिसंबर को। तो हर साल 16 दिसंबर को देश में विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस बार ये हमने तिरपनवा विजय दिवस मनाया। ये दिन क्यों मनाते हैं? तो पाकिस्तानी सैनिकों के द्वारा घुसपैठ करने के विरुद्ध ऑपरेशन विजय में भारतीय सशस्त्र बलों की जीत की याद में हम ये दिन मनाते हैं। एक्चुअली में ये दिन था 3 दिसंबर 19 का, जिस दिन पाकिस्तानी सैनिकों ने भारत पर हमला किया और उस समय भारत की जो प्रधानमंत्री थी वो इंदिरा गांधी थी। वैसे तो उस युद्ध में हमने 16 दिसंबर को ही विजय प्राप्त कर ली थी, पर उस युद्ध के परिणाम स्वरूप पाकिस्तान से अलग होकर के बांग्लादेश एक अलग देश बन गया था। जो पाकिस्तान के दो पार्ट थे ना, पहले एक पूर्वी पाकिस्तान भी था, तो वो ही बना था बांग्लादेश। इसलिए तो आप देखोगे 16 दिसंबर को हम लोग विजय दिवस मनाते हैं और बांग्लादेश में 16 दिसंबर को बिजॉय दिवस के रूप में मनाया जाता है। अच्छा, एक प्रश्न और बता रहा हूं आपको, अगर पूछ ले कभी कि भारतीय सेना ने वर्ष 1971 में बांग्लादेश की मुक्ति वाहिनी सेना को युद्ध के लिए तैयार करने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया था, तो ऑपरेशन जैकपॉट याद रखना, अगर कभी किसी एग्जाम में आपके सामने आ जाए तो ध्यान रहे आपको। फिर बताइए, अभी हाल ही में किस देश में तमिल कवि तिरुवल्लुवर की प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो आंसर होगा फ्रांस में। तो अभी यूरोपीय देश फ्रांस में तमिल कवि हैं ये तिरुवल्लुवर, इनकी प्रतिमा का, इनके स्टैचू का अनावरण किया गया। और इस मूर्ति को स्थापित करने का उद्देश्य है दोनों देशों के बीच सांस्कृतिक संबंधों को मजबूत करना। तिरुवल्लुवर, इनको साउथ इंडिया का संत कबीर भी कहा जाता है। उन्होंने संगम साहित्य में तिरुकुरल या कुराल की रचना की थी और दुनिया भर में तिरुकुरल की तुलना अन्य धर्मों के महान पुस्तकों से की जाती है। साउथ इंडिया में उनके रचित ग्रंथ और संग्रह रामचरितमानस की तरह पढ़े जाते हैं और देश के कई यूनिवर्सिटीज में तिरुवल्लुवर पर बेस्ड स्टडीज की जाती है। फिर बताइए, अभी हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने कौन सा एआई संचालित क्षेत्रीय भाषा अनुवाद उपकरण लॉन्च किया है? तो आंसर होगा सुवास। तो अभी सुप्रीम कोर्ट ने सुवास नाम से एक एआई संचालित क्षेत्रीय भाषा अनुवाद उपकरण को लॉन्च किया है। यहाँ पे सुवास की फुल फॉर्म देखें पहले, सुप्रीम कोर्ट विधिक अनुवाद सॉफ्टवेयर। तो जैसा कि इसकी फुल फॉर्म से आपको पता चल रहा है, ये एआई ऑपरेटेड क्षेत्रीय भाषा अनुवाद उपकरण है। मतलब ये क्या करेगा, तो सुप्रीम कोर्ट के जो भी डिसीजन होते हैं, जो भी फैसले होते हैं, आपको पता है वो अंग्रेजी भाषा में होते हैं, और मेरी तरह ही बहुत से ऐसे लोग होंगे जिन्हें अंग्रेजी नहीं आती। तो ये जो सुवास सॉफ्टवेयर है उस अंग्रेजी वाले डिसीजन को 11 क्षेत्रीय भाषाओं में, 11 रीजनल लैंग्वेजेस में कन्वर्ट कर देगा, जिससे आम जनता इसे समझ पाएगी। और ये भी मैं आपको बता दूं, इसके तहत जो अभी यह सॉफ्टवेयर ने जो पहला डिसीजन जो कन्वर्ट किया है वो केशवानंद भारती केस है। इसे 10 भारतीय भाषाओं में बदला गया है। अब केशवानंद भारती केस आप कहोगे ये तो बहुत पुराना है, इसे ही क्यों कन्वर्ट? तो ये केस 1973 में आया था और अभी चल रहा है 2023, तो इसे आप कहोगे कि 50 साल हो गए, तो उसी के उपलक्ष्य में इसको कन्वर्ट किया गया। और आप जानते हो क्या था ये केस, तो संसद संविधान के किसी भी हिस्से में तब तक संशोधन कर सकते हैं जब तक वह मूल संरचना में बदलाव या संशोधन नहीं करता। ये आपको याद ही है। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट की बात आई और सॉफ्टवेयर की हम चर्चा कर रहे हैं, तो इससे संबंधित दो तीन सॉफ्टवेयर आप जरूर याद रखेंगे। एक तो सुपेस पोर्टल हो गया, एक फास्टर पोर्टल आया था, और अभी एक सुस्वागतम पोर्टल भी हमने पढ़ा था। और इनमें से ये दो प्रश्न आपके अभी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। एक तो ये सुस्वागतम वाला पूछा गया था और ये सुपेस वाला पूछा जा चुका। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में तिब्बती नववर्ष लोसर महोत्सव ये कहाँ पे मनाया गया? तो आंसर होगा लद्दाख में। तो लोसर ये तिब्बती बौद्ध धर्म का एक त्यौहार है, इसे लद्दाख में लद्दाखी नववर्ष के रूप में मनाया जाता है। पंद्रह दिनों तक ये चलता है और इसमें मास्क यानी कि मुखौटा पहनना अनिवार्य होता है। वैसे लद्दाख में आपको पता होगा हमने जांस्कर महोत्सव भी मनाया, हेमिस फेस्टिवल भी हम लद्दाख में मनाते हैं, एक स्पीटुक गस्टर फेस्टिवल भी आप लद्दाख में मनाते हो, और एक लोसांग फेस्टिवल आपसे पूछेंगे, लोसांग फेस्टिवल ये सिक्किम में मनाया जाता है। चलो फिर बताओ, अभी हाल ही में पानी से आर्सेनिक और धातु आयनों को हटाने के लिए अमृत प्रौद्योगिकी किसने डेवलप किया? तो आंसर होगा आईआईटी मद्रास ने। तो अभी आईआईटी मद्रास ने पानी से आर्सेनिक और धातु आयनों को हटाने के लिए अमृत नाम से एक टेक्नोलॉजी को डेवलप्ड किया। अमृत का फुल फॉर्म हो गया arsenic and metal removal by Indian technology. ये technology nano scale iron oxy hydroxide का उपयोग करती है, जो पानी से गुजरने पर पानी में से आर्सेनिक को चुनिंदा रूप से हटा देती है। आर्सेनिक ये कैंसर, डायबिटीज और हाई ब्लड प्रेशर वगैरह का मुख्य कारण होता है। फिर बताइए, अभी हाल ही में 10 वर्षों के बाद किस देश में संयुक्त राष्ट्र ने अपने शांति मिशन को आधिकारिक तौर पर समाप्त कर दिया? तो आंसर होगा माली। तो अभी संयुक्त राष्ट्र ने 10 सालों के बाद माली में अपने एक दशक लंबे शांति मिशन यानी कि पीस कीपिंग मिशन को आधिकारिक तौर पर समाप्त कर दिया है, क्योंकि हिंसक उग्रवाद के बढ़ते खतरे को संबोधित करने में बल अपर्याप्त था। और आपको यह भी बता दूं कि यह मिशन संयुक्त राष्ट्र का सबसे नुकसानदायक मिशन रहा है, क्योंकि इसमें 300 से ज़्यादा कर्मियों की जान चली गई है। और आपको बताएं, कई देश यहाँ पे शांति दूत के रूप में यानी कि United Nation peace keeping force के रूप में अपने सैनिकों को भेजते हैं, जिसमें से भारत भी इस मामले में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेता है। देखो, माली की बात करें, यूनाइटेड नेशन की भी बात करें, तो माली की कैपिटल होती है बमाको, करेंसी है West African CFA franc. देखो, यूनाइटेड नेशन स्थापना होती है 24 अक्टूबर 1945 में, हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है और सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुतर्रेस, जो कि पुर्तगाल से हैं। तो फिर बताओ, हाल ही में भारतीय वन और लकड़ी प्रमाणन योजना किसने शुरू की? तो आंसर होगा पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने। तो योजना का नाम है भारतीय वन और लकड़ी प्रमाणन योजना, मतलब ये एक सर्टिफिकेशन वाली योजना, इसमें मिलेगा सर्टिफिकेट। और इसे शुरू किसने किया? तो पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने। इसके मंत्री कौन है? भूपेंद्र यादव। अच्छा, इस योजना को शुरू क्यों किया गया? तो आप कह दो सतत या स्थायी या टिकाऊ या सस्टेनेबल वन प्रबंधन को बढ़ावा देने के लिए और कृषि वानिकी यानी कि एग्रो फॉरेस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए। एग्रो फॉरेस्ट्री का मतलब हो गया कृषि के साथ साथ वनों को भी बढ़ावा देना। तो यह है इस योजना का उद्देश्य। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं प्राणवायु देवता पेंशन योजना को किसने शुरू किया था? तो आंसर होगा हरियाणा ने। अमृत वृक्ष आंदोलन को शुरू किया था असम ने। और एक अच्छा प्रश्न है ये कि वन और वन्य जीव ये कौन सी सूची का विषय है? तो मूल संविधान में अगर आप देखोगे तो ये राज्य सूची स्टेट लिस्ट का विषय था, पर अभी वर्तमान में ये समवर्ती सूची कॉन्करेंट लिस्ट का विषय है। और इसे कौन से संविधान संशोधन के द्वारा इससे इसमें ट्रांसफर किया गया? तो ये था बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 का। और इसी प्रकार आप जानते हो, एजुकेशन हो गया, शिक्षा हो गया, मापतोल हो गया, गया ये सब इसी संविधान संशोधन, इसी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत समवर्ती सूची में लाए गए। इसीलिए इस बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, लघु संविधान भी कहा जाता है। ये पॉइंट भी थोड़ा सा ध्यान में रखना। और इससे संबंधित देखो दो दिवस मैंने आपके लिखे हैं, राष्ट्रीय वन शहीद दिवस जो कि 11 सितंबर को होता है, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस ये 21 मार्च को होता है। और अगर ये current affairs का प्रश्न है कि भारत में पहला वन विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थापित होगा, फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी, तो आंसर होगा तेलंगाना में। आप जानते हो अभी कोप 28 में युवाओं को सशक्त बनाने के लिए ग्रीन राइजिंग पहल शुरू की गई थी। तो ये जो एक्स्ट्रा फैक्ट्स मैं आपके लिए लेकर के आया, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए, ध्यान में रखना। अभी हाल ही में किसे International Institute for the Unification of Private Law की गवर्निंग काउंसिल के लिए चुना गया, तो आंसर होगा उमा शेखर को। तो ये उमा शेखर ये पहली भारतीय महिला बन गई हैं जिनका चुनाव International Institute for the Unification of Private Law की गवर्निंग काउंसिल के लिए किया गया है और इसकी गवर्निंग काउंसिल में ये पहली भारतीय महिला बन गई हैं। तो अब गवर्निंग काउंसिल में भारत चार सालों तक यानी कि 2024 से लेकर 2028 तक सदस्य रहेगा। बात करें ये जो संस्था है इसका मुख्यालय आपको कहाँ मिलेगा, रोम इटली में। इसमें सदस्य देश कितने हैं, 65 हैं। फिर बताओ अभी हाल ही में जारी हुरुन की टॉप 100 अंडर 30 सूची में टॉप पर कौन है, तो आंसर होगा केवल्य बोहरा और आदित्य पालिचा। तो हुरुन इंडिया ने पहली बार ये टॉप 100 अंडर 30 की लिस्ट जारी की है, मतलब सबसे ज्यादा कमाई करने वाले टॉप 100 ऐसे व्यक्ति जिनकी उम्र 30 साल से कम है। तो इस लिस्ट में टॉप पर है आदित्य पालिचा और केवल्य वोहरा। ये दोनों जेप्टो स्टार्टअप के संस्थापक हैं। केवल्य बोहरा ये मात्र 21 साल के हैं, तो आदित्य पालिचा ये 22 साल के हैं। अच्छा, जेप्टो से आपको कुछ याद आएगा, हमने पढ़ा था current affairs में इसके बारे में कि 2023 का पहला भारतीय यूनिकॉर्न बना अभी जेप्टो। यूनिकॉर्न किसे कहते हैं? ऐसा स्टार्टअप जिसकी मार्केट वैल्यू एक बिलियन डॉलर या उससे ज़्यादा हो चुकी हो, उसे यूनिकॉर्न कहा जाता है।